हेलो दोस्त, rrb ntpc का आंसर की रिलीज हो गया। कुछ लोगों का कमेंट था कि आपने जो वीडियो बनाया है वो typing skill test का Cut off है, सीबीएटी का Cut off ऑलरेडी आ चुका है, तो final selection के लिए भी एक्सपेक्टेड होनी चाहिए आंसर की के बाद। हालांकि मैंने पहले वीडियो बना रखा है और सारा डिटेल मैंने शेयर किया था आपके साथ कि typing skill test, CBAT और फाइनल के लिए एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है। और दूसरी चीज़ मैं कहूँगा कि मैं कभी भी नहीं दावा करता कि expected Cut off सौ परसेंट सही हो सकता है, अस्सी परसेंट से ज़्यादा रेयर केस में चांस होती है। तो final selection, document verification और medical examination के लिए Cut off कितना में बनेगा, सबसे पहला सवाल यही है। तो देखिए, हमेशा Cut off सौ के परसेंटेज में बना है और जो आपका सी बी टी टू का रिजल्ट साइक आपकी आई है साइको टेस्ट के लिए, उसको एक सौ बीस में बनाया गया है। हालांकि कुछ गलतियां वहाँ हुई थी, उसको सुधार करके एक सौ बीस में बनाया गया है। तो typing skill test के लिए तो एक सौ बीस में आएगा, ज़्यादा चांस है document verification के जो Cut off आए परसेंटेज में आए, क्योंकि वहाँ पे आपका सी बी ए टी और उसका स्कोर जोड़ना होता है, यानी typing skill test का भी जोड़ना होता है। लेकिन हम जो इस वीडियो बना रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो हम इसमें वीडियो बना रहे हैं वो एक सौ बीस के टर्म में बात करेंगे। आउट ऑफ एक सौ बीस नंबर कितना आएगा तो आगे बात होगा। हालांकि जब ओरिजिनल रिजल्ट आएगी तो वो देखना पड़ेगा कि सौ में है या एक सौ बीस में है, तो इसको कन्वर्सन किया जा सकता है। अगर एक सौ बीस में आपका नंबर है तो सौ में भी कन्वर्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर चौरासी, अगर आपका देखिए चौरासी एक सौ बीस में है तो सौ में क्या होगा, सत्तर हो जाएगा, यही होगा ना, बरसत्ते चौरासी होता है और सौ सत्ते सत्तर होगा। ऐसा ऐसा कन्वर्ट हो सकता है, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। तो चलिए, जैसा कि हमने बात की है, सारे चीज़ें आपको दिखाने की कहाँ कोशिश करते हैं तो वेबसाइट पे अपने, किस लिए, क्योंकि हमें टाइप करने से अच्छा है कि हम आपको एक ऐसे जगह पे ले जाएं जहाँ से आपको समझ में भी आ जाए। और मैं अगर टाइप करता हूँ कोई चीज़ हिंदी में पेन पेपर से लिखता हूँ या इंग्लिश में लिखता हूँ तो हो सकता है उसमें कई सारी चीज़ें गलतियाँ हो सकती है, लेकिन जब आपको वेबसाइट पे दिखेगा तो वहाँ गलतियाँ आपको नहीं दिखेगा, कुछ सुधार ही रहेगा, देखने में भी समझने में भी आएगा। तो चलिए चलते हैं W W dot railway life L P dot com पर, जहाँ पे हमने पोस्ट बनाया था कल ही के डेट में आप ही के लिए, जो R R B N T P C C B T two के आंसर के बाद क्या होगा। तो यहाँ देखिए, तीन चार चीज़ें तो आपके पास पहले आ चुकी है। आपका साइको टेस्ट का Cut off ऑलरेडी आ चुका है, वो यहाँ पे डाला हुआ है। एक मिनट, एक मिनट, सारा चीज़ मैं यहाँ से ले लेता हूँ। तो साइको टेस्ट का जो Cut off आ रखा है वो यहाँ पे आपको डायरेक्ट दिख जाएगा, यहाँ से ले लेंगे। उसके बाद हमने expected Cut off जो बनाया है वो ये आपका है यहाँ से अहमदाबाद से शुरू है सारा rrb का, ये है typing skill test का, ये भी आप देख लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो वीडियो को बन रहा है उसी में आपको लिंक मिल जाएगा, जिससे आप ये देख सकते हैं डायरेक्ट पोस्ट। और उसके बाद जो अब हमने लास्ट वाला बनाया है इसको ध्यान से थोड़ा देखिएगा। ये ntpc का कटअप तो है expected cut off जो आपका 22 जून का आंसर किया आया है उसके बाद का, लेकिन इसमें ध्यान दीजिएगा गुवाहाटी का अभी नहीं है, तो हम गुवाहाटी के छोड़ देंगे अभी। हालांकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, लेकिन एग्ज़ाम का डेट डिफरेंस हो रहा है, क्वेश्चन कैसा होगा ये सब अंतर पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और बता दूँ कि expected cut off हम बना रहे हैं कॉमन फॉर ऑल rrb, जिसे क्या होगा रेंज ज़्यादा होगा, और रेंज लोगों को करना है कि रेंज बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला, 2-4 नंबर का रेंज होगा। तो मैं बता रहा हूँ यहाँ 20 नंबर का रेंज होगा। एक ही पोस्ट का किसी rrb में बहुत ज़्यादा कटअप चला जाएगा, किसी में कम चला जाएगा, क्योंकि ये vacancy पे भी डिपेंडेंट है और वहाँ का candidate कैसा अच्छा स्कोर किया है ख़राब किया है उस पर भी डिपेंड करता है। साउथ में गए तो ऐसे ही ऑटोमेटिक 2 3 4 नंबर कम हो जाता है, नॉर्थ में आए तो 2 3 4 नंबर ऑटोमेटिक 5 नंबर बढ़ जाता है, प्लस बहुत सारे फैक्टर होते हैं। और तीसरा चीज़ ये है कि जो आपका cbt 2 के बाद final cut off आएगा, जो साइको टेस्ट को भी इंक्लूड कर लेगा और typing skill test में पास candidate को भी जोड़ लेगा, वो कटअप आपकी पोस्ट वाइज आएगी। ध्यान दीजिएगा, एकदम बिल्कुल पोस्ट वाइज आएगा, हर पोस्ट का अलग कटअप आएगा। तो हमने पोस्ट को एक ग्रुप में बना लिया है, जैसे हो सकता है पॉसिबल, इसको देख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए शुरू में हमने क्या बनाया है, number of post, name of post, उसके बाद पे लेवल क्या है, पे लेवल के हिसाब से सिमिलर नेचर, यानी एक जैसे नेचर को एक साथ मैंने रखा है। इसलिए जैसे ये आप टाइपिंग वाले सारे पोस्ट है, इसको level 5 ही में है तो एक साथ रख दिया है। हालांकि इसकी भी ब्रेक होके आएगी रिजल्ट, यानी एक पोस्ट एक रिजल्ट एक candidate के हिसाब से रिजल्ट आएगी, पोस्ट प्रायोरिटी देख के आपकी कि आपकी पोस्ट प्रायोरिटी कौन है। तो यहाँ पे हमने एक साथ इसलिए रखा है कि सिमिलर है, वो रेंज से एडजस्ट हमने किया है, इसको समझा दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ कम्युनिटी का है, किस कम्युनिटी के candidate होंगे, तो ध्यान से देखिएगा। और ये टोटल rrb के लिए है, थोड़ा सा समझते हैं क्या है। कुछ लोग कहेंगे कि कितना cut off बढ़ सकता है, तो expected cut off बढ़ने का देखिए यहाँ पे पोस्ट के हिसाब से बढ़ सकता है। और अगर एवरेज मान लीजिए ना, तो जो आपकी typing skill test या सीबीएटी का है 10 प्लस तो लगभग जा ही रहा है, कई सारे में बहुत ज़्यादा चला गया, जैसे rrb patna में सीबीएटी का ऑलरेडी ज़्यादा गया है तो वहाँ तो कम cut off बढ़ेगा, लेकिन बाकी rrb में तो cut off बढ़ने हैं। तो इसको आप देख लेंगे एक्सपेक्टेड में। तो सबसे पहले कॉमर्शियल अप्रेंटिस की बात करते हैं।
level 6 की पोस्ट है, सबसे कम पोस्ट है। और हमेशा मैं कहते आता हूँ कि 2 3 4 1 vacancy को आप एक्सपेक्टेड में लाएंगे तो आप फंसेंगे, क्योंकि 1 2 3 4 पोस्ट वाले में एक candidate कितना नंबर लाया है आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते। लेकिन जहाँ पे 5 से ज़्यादा पोस्टेज है उसके लिए आप एक्सपेक्टेड कर सकते हैं, क्योंकि 5 candidate तो नहीं हो सकते ब्रिलियंट और निशाचर जो 100 प्लस स्कोर लाएँ। तो इसको ध्यान रखिएगा। कई सारी चीज़ें लोगों को समझने में थोड़ी दिक्कत होती है। वो एक पोस्ट कोई दिखा के कह देगा कि ये 100 का Cut off है, तो एक पोस्ट दो पोस्ट वाला छोड़ दीजिए, वो उसे बोलते हैं अपवाद। अपवाद तो होता ही है, और एक आध दो पोस्ट ऐसे भी होंगे जिनका अपवाद इतना कम रहेगा, जैसे कि आपका त्रिवेंद्र में 35 नंबर या 36 नंबर पे सिलेक्शन हुआ था साइको नंबर का 120 में से, समझिएगा कि क्या Cut off रहा होगा। तो चलिए यहाँ पे कॉमर्शियल अप्रेंटिस की बात करेंगे तो यहाँ पे यूआर के लिए अगर बात करेंगे तो यूआर के लिए 84 से 92, एससी के लिए 75 से 82 और एसटी के लिए 70 से 76, ओबीसी के लिए 82 से 90 और ईडब्ल्यूएस के लिए 80 से 88 कॉमर्शियल अप्रेंटिस और ऑल rrb के लिए, सभी rrb के लिए ये रेंज में रह सकता है। और कई जगह तो ये पोस्ट भी नहीं है, कई जगह तो किसी कम्युनिटी का है तो किसी का नहीं है, ये भी देख लीजिएगा, क्योंकि हम तो कॉमन rrb की बात कर रहे हैं, सभी का कर रहे हैं। तो किसी rrb में यूआर के पोस्ट है तो ओबीसी का नहीं है, यूआर का है तो एसटी का नहीं है, अलग-अलग है ये ऐसा कंडीशन। उसके बाद स्टेशन मास्टर और गुड गार्ड्स, इस vacancy की रीड है जो level 6 और level 5 के लिए है। अगर कुछ पूछे कि ntpc किस लिए जानते हैं, ग्रेजुएट candidate है तो कहेगा स्टेशन मास्टर और गुड गार्ड्स के लिए, क्योंकि यही मैक्सिमम लोगों का सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पे दोनों को देखेंगे तो स्टेशन मास्टर से आपका गुड गार्ड्स का 1-2 नंबर हायर साइड रहेगा। मैं पहले भी बोला हूँ, इसका कारण है बहुत सारी लॉजिक है, क्योंकि cbt 2 के बाद स्कोर आता है और स्टेशन मास्टर में साइको में candidate बहुत सारे फेल वगैरह होते हैं, वो कंडीशन है, और उसका मेडिकल से भी बहुत सारी चीज़ें चीज़ें हैं, वो सब चीज़ें बाद में एनालिसिस के चीज़ें थी। स्टेशन मास्टर का अगर यहाँ Cut off देखेंगे तो अठहत्तर से छियासी के बीच में हो जाएगा, एकदम बिल्कुल यूआर का लग रहा है। एससी एसटी के 70 से 80, और ये सारा नंबर 120 में है, ध्यान दीजिएगा सारा 120 में है। जब 100 में अगर रिजल्ट आया तो ये नंबर ऑटोमेटिक कम हो जाएंगे परसेंटेज के टर्म में, आप समझ लीजिएगा। उसके बाद अगर एसटी की बात करेंगे तो 66 से प-, 75 की बात हो जाएगी, और अगर ओबीसी की बात करेंगे 75 से 84 और ईडब्ल्यूएस का 72 से 84, यानी हमारे तरफ से तो expected Cut off यही है स्टेशन मास्टर का ऑल rrb के लिए। उसके बाद गुड गार्ड्स में देखेंगे तो 80 से 88 आपका यूआर के लिए, एससी में कहेंगे तो 71 से 80, एसटी में देखेंगे तो अड़सठ से छिहत्तर और ओबीसी में देखेंगे पचहत्तर से पैंसठ और ईडब्ल्यूएस बहत्तर से चौरासी। ये मेरी तरफ से all RRB out of 120 ये नंबर हमारा गुड गार्ड्स के लिए रहेगा। अगले बाद junior account assistant cum typist, senior clerk cum typist और senior time keeper. Time keeper की तो बहुत जगह vacancy नहीं है, एक आध दो है, तो उसका देखिए अपवाद में चले जाइएगा और सबकी कटअप अलग अलग आएगी जब फाइनल रिजल्ट होगा। लेकिन यहाँ level 5 में हम एक्सपेक्टेड कॉमन में बात कर रहे हैं तो यहाँ पे ये सारा में सब में टाइपिस्ट है, यानी ध्यान दीजिएगा सब में टाइपिंग है, इसलिए टाइपिंग वाले पोस्ट को एक साथ रखा हूँ। तो यहाँ 80 से 90 you are, S C में 70 से 82, एस टी में अगर 68 से 80, ओबीसी में 78 से 88 और ईडब्ल्यूएस में 75 से चौरासी all RRB out of 120 100 में आएगा तो आप कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद senior commercial cum ticket clerk की बात करेंगे तो ये level 5 में है, ऐसा पोस्ट है जिसमें टाइपिंग नहीं है, ध्यान दीजिएगा। level 5 में एक गुड गार्ड्स में टाइपिंग नहीं है और दूसरा आपका कॉमर्स, senior commercial cum ticket clerk में टाइपिंग नहीं है। इसका भी कटअप ठीक ठाक रहेगा बयासी से नब्बे you are के लिए। अगर एससी में बात करेंगे तो यहाँ पे आपका बहत्तर से चौरासी, एसटी में सत्तर से बयासी, अगर ओबीसी की बात करें अठहत्तर से अठासी और आपका ईडब्ल्यूएस में छिहत्तर से छियासी आउट ऑफ 120 सिलेक्शन हो सकता है। उसके बाद आपकी ट्रैफिक अप्रेंटिस जो केवल rrb कोलकाता और सिलीगुड़ी में एक पोस्ट यूआर की है, सिलीगुड़ी में यूआर की है, बाकी कोलकाता में सभी का है। इसका कटअप आपके स्टेशन मास्टर से बियॉन्ड जाएगा, देख लीजिएगा। यहाँ पे अट्ठासी से चौरानवे तक जा सकता है ट्रैफिक अप्रेंटिस का। उसके बाद छियासी छिहत्तर से बयासी तक जा सकता है आपका एससी का, एसटी का सत्तर से छिहत्तर, ईडब्ल्यूएस ओबीसी का कह सकते हैं पचासी से नब्बे और ईडब्ल्यूएस अस्सी से पचासी ये कटअप जा सकता है। हालांकि ये पोस्टें की संख्या केवल कोलकाता में ही ज़्यादा है, सिलीगुड़ी एक है। उसके बाद आपका commercial cum ticket clerk level 3 का ऐसा पोस्ट जिसमें न साइको है और एक ही है शायद ये पोस्ट पूरी rrb में, सभी आरआरबीओ में एक ही पोस्ट है level 3 में, जिसकी vacancy भी ठीक ठाक है, एक ही पोस्ट का। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसका कटअप तो अट्ठासी से पंचानवे तक कॉमर्शियल क्लर्क का जा सकता है। यहाँ पे बढ़ा क्यों, आपको ध्यान दीजिएगा, senior clerk commercial cum ticket clerk level 5 में है, ये level 3 में है कॉमर्शियल क्लर्क, इसलिए यहाँ level 5 के भी कुछ candidate आएंगे, सब तो नहीं आएंगे लेकिन कुछ आ सकते हैं, क्योंकि उनका अगर पोस्ट प्रायोरिटी में यहाँ होगा तो अगर यहाँ सिलेक्शन नहीं होगा तो यहाँ पे आपको ये दावेदारी पेश करेंगे जब उन्होंने पोस्ट प्रायोरिटी ऑलरेडी देख रखा होगा, इसलिए यहाँ पे candidate भी ज़्यादा है, ध्यान दीजिएगा। दोनों सिमिलर नेचर है, इसका बेसिक पे भी ज़्यादा है senior clerk commercial cum ticket clerk का, कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क से, लेकिन level 3 में candidate भी ज़्यादा है और इसकी डिमांड भी ज़्यादा रहेगी, ज़्यादा लोग हैं इसलिए। तो यहाँ अट्ठासी से पंचानवे तक आ सकता है यूआर में, अठहत्तर से छियासी एससी में, छिहत्तर से तिरासी एसटी में, पचासी से तिरानवे आपका ओबीसी और तिरानवे से अस्सी EWS का। उसके बाद अगला टाइपिंग पोस्ट level 2 में है, जिसको बोल सकते हैं account assistant cum typist, junior clerk cum typist और junior time keeper. Junior time keeper की vacancy तो नदारत है, कहीं कहीं है तो कहीं नहीं है, कई बार मॉडिफिकेशन में हटा भी दिया गया था, तो इसको तो इग्नोर कर लीजिएगा। ये 5 से कम वाला पोस्ट है, तो 5 से कम वाला पोस्ट का तो आप एक्सपेक्टेड करना मुश्किल हो जाता है। तो चलिए बाकी इसकी देखेंगे तो यूआर के लिए 86 से 93 तक, 75 से 85 तक आपका एससी का, एसटी के 74 से 84, अगर ईडब्ल्यूएस की बात, ए, ओबीसी की बात करेंगे 84 से 90 और ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे तो 83 से 91। उसके बाद अगला है ट्रेन क्लर्क की बात है, जो कह सकते हैं अच्छा पोस्ट है और कई जगह पोस्ट भी इसकी ठीक ठाक है, कई जगह नहीं भी है, लेकिन ट्रेन क्लर्क वाला में कहेंगे तो सबसे ज़्यादा अगर कटअप किसी का जाएगा तो ये पॉजिटिव है, सबसे प्लस हायर साइड वाला ट्रेन क्लर्क का ही कटअप रहेगा। वहाँ कॉमर्शियल अप्रेंटिस ऊपर में और यहाँ पे ट्रेन क्लर्क का level 2 में, तो ये सबसे ज़्यादा level 2 में या सभी कहें पूरी vacancy में तो ट्रेन क्लर्क का ही कटअप रहेगा, वो 89 से 97 तक जा सकता है यूआर के लिए। अगर बात करेंगे एससी का तो 78 से 87, एसटी के लिए 75 से 85, ओबीसी के लिए 86 से 94 और फाइनली जो बात करेंगे यहाँ पे ईडब्ल्यूएस का 83 से 92। तो ये मेरा एक्सपेक्टेड कटअप सभी का है, जो जिनको देखना है वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये डाल दिया है सारा डिटेल, और ये लेवल वाइज किया हुआ है इसलिए, और rrb वाइज अलग नहीं किया है, क्योंकि अगर rrb वाइज और पोस्ट वाइज हम डिफरेंस करने लगे तो ये 8-10 पेज का एक बनेगा व्यू, और 10 पेज में आपको समझ में कुछ भी नहीं आएगा, ना वीडियो बन पाएगा ना समझ में आएगा। तो ये ओवरव्यू हमने किस में लिया है, रेंज में। एक रेंज कई rrb में कम भी हो सकता है और कई में ज़्यादा भी होगा, तो हायर लोअर दोनों लेके रखा है। एक्सपेक्टेड में इसके आसपास ही आ सकता है। तो ये रहा मेरे तरफ से document verification का डिटेल। बाकी ऑफिशियल आने देते हैं, लेकिन लोगों का एक देखिए मैं भावना टोटल कर रहा हूँ कि लोगों का जो एग्ज़ाम पैटर्न हुआ है उसमें अटैम्प्ट कम हुए हैं और अटैम्प्ट कम होने के बाद भी नेगेटिव हुआ है। ये बहुत सबसे बड़ी दिक्कत है लोगों का। 7 8 10 नेगेटिव बहुत लोगों का है और ये 10 नेगेटिव इस बार बहुत मुश्किल पड़ने वाला है। यही एक गलती है। जो candidate कम नेगेटिव किया है उसका स्कोर अभी भी अच्छा दिख रहा है, 80 प्लस में आराम से है, लेकिन जिसकी नेगेटिव हो गई तो अटैम्प्ट के बाद भी नीचे आ गया है। Thank you, धन्यवाद।